गाइज आज के इस वीडियो से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ एक सीरीज़ जिसमें हम लोग प्रैक्टिस करेंगे C लैंग्वेज के प्रोग्राम्स की। आप में से कई लोगों ने रिक्वेस्ट किया कि कुछ प्रोग्राम्स अगर हम लोग रेगुलर बेसिस पे बनाएं तो कितना अच्छा रहेगा, और इसीलिए मैंने जो है यहाँ पर ये सीरीज़ स्टार्ट करी है। और आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो है कि एक Multiplication Table को किस तरह से जनरेट करना है C लैंग्वेज के अंदर। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि प्रोग्राम बनाऊंगा सबसे पहले, और उसके बाद वो जो प्रोग्राम है उसका कोड आप लोगों को दे दिया करूंगा डिस्क्रिप्शन में। आप लोग देखना मैंने प्रोग्राम कैसे बनाया है। अगर आप नए हैं, C लैंग्वेज आपने अभी अभी सीखी है या प्रोग्रामिंग इन जनरल आपने नई नई सीखी है, हो सकता है आपने मेरा डेटा स्ट्रक्चर का कोर्स देखा हो और वहाँ पर आप लोगों को रियलाइज़ हुआ हो कि आपको C लैंग्वेज अच्छे से आनी चाहिए। फिर आपने मेरा C लैंग्वेज का, अ, जो वन वीडियो बनाया पंद्रह घंटे का वो देखा हो, या फिर आपने मेरा कोर्स एक्सेस किया हो। सब कुछ फ्री में अवेलेबल है। अगर आप लोग यहाँ पर नए हैं तो शायद आपको ना मालूम हो, ज़रूर चेकआउट करना, बट मैंने बना रखा है। लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना एक प्लेलिस्ट में ऐड करूं उन लोगों के लिए जो लोग प्रैक्टिस करना चाहते हैं। तो उन लोगों के लिए एक नई प्लेलिस्ट मैं बनाऊंगा जिसके अंदर ये वीडियो से मैं ऐड करना कंटेंट स्टार्ट करूंगा। तो चलो यहाँ पर जल्दी से बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम लोग, अ, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, जिसमें कि हम लोग एक C लैंग्वेज का प्रोग्राम बनाएंगे जो कि Multiplication Table को प्रिंट करेगा। ठीक है, सो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, सबसे पहले मैं multiplication underscore table dot C कर दूंगा और इस पर मैं एक ज़ीरो वन अंडरस्कोर ऐड कर रहा हूँ क्योंकि ये हमारा पहला प्रोग्राम है, तो मैंने ज़ीरो वन अंडरस्कोर इसमें ऐड कर दिया। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप अगर पांचवा प्रोग्राम देख रहे हो तो आपको ऊपर के चार भी देखने हैं। मैं सारे प्रोग्राम्स इंडिपेंडेंट बनाऊंगा। अब यहाँ पर मैंने जो है ये डॉट सी करके एक फ़ाइल बना ली है और ये मेरी सी फाइल बन चुकी है। मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ कि, अ, बॉयलर प्लेट यहाँ पर लिखकर C प्रोग्रामिंग का बॉयलर प्लेट स्निपेट लगा सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर बी ओ I L लिखूँगा या फिर सी बी ओ I L लिखूँगा, तो मेरा ये इस तरह से जो बेयर मिनिमम C प्रोग्राम है वो आ जाएगा। अब अगर आप लोगों का ये सी बॉयलर प्लेट प्रोग्राम इस तरह से लिखकर नहीं आ रहा है तो उसका रीज़न ये हो सकता है कि आप लोगों ने ये यूज़र स्निपेट ना बनाया हो। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर विजुअल स्टूडियो कोड अगर आप लोगों ने यूज़ नहीं किया या फिर अगर आप लोगों को नहीं आता ज़्यादा चलाना विजुअल स्टूडियो कोड, तो आप सिंपली यहाँ गियर आइकन में क्लिक करके यहाँ क्लिक कर सकते हो यूज़र स्निपेट्स में। और यूज़र स्निपेट्स में क्लिक करने के बाद आपकी जो भी, अ, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के स्निपेट आप डालना चाहते हो, ऐसा काम आप किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कर सकते हो। यहाँ पर अगर आपने सी डॉट जेसन खोली है तो आप इसमें इस तरह से एक एक करके, इस ये एक पूरी जेसन फाइल है, इसके अंदर बहुत सारे और एलिमेंट्स हैं, आप लोग क्या कर सकते हो इस तरह से ये स्निपेट बना सकते हो। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन आप लोग जा सकते हो मेरे Visual Studio in one video में, मैंने V S code in one video बनाया है, तो वो आप देख सकते हो। बट अगेन, uh, वो पाइथन प्रोग्रामिंग की मेरी प्लेलिस्ट में है, बट आप लोग देख सकते हो उसको इंडिपेंडेंट वीडियो है, तो feel free to watch it बाद में। बट अभी हम लोग यहाँ पर आएंगे, अगर आप लोग को ये नहीं मिल रहा तो आप मैनुअली टाइप कर लेना और विजुअल स्टूडियो कोड बाद में सीख लेना। अभी यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ कि सबसे पहले यूज़र से मैं इनपुट लूँगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखूँगा take input from the user, take the number As an input from the user. तो जो भी नंबर होगा वो आप यूज़र से इनपुट लेंगे। जैसे मान लो मैं 10 की Multiplication Table अगर प्रिंट करना चाहता हूँ तो मैं यूज़र से 10 लूँगा, या फिर अगर मैं 50 की Multiplication Table प्रिंट करना चाहता हूँ तो मैं यूज़र से 50 लूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले यहाँ पर मैं बना दूंगा इंट नम, और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर अगर मुझे कोई और वेरिएबल बनाना होगा तो वो भी बना लूँगा। अभी के लिए मैं सिर्फ नम रखता हूँ। नम वो नंबर है जिसकी टेबल मुझे प्रिंट करानी है, यानी कि जिसकी Multiplication Table मुझे प्रिंट करानी है। तो अगर आप लोगों को C लैंग्वेज आती है तो आपको पता होगा कि हम स्कैन एफ का यूज़ करते हैं, और स्कैन एफ के अंदर हम लिखते हैं परसेंटेज डी इंटीजर के लिए, और यहाँ पर हम लिखेंगे एम परसेंट नम, और उससे पहले हम यूज़र से बोलेंगे कि यार यूज़र एक काम करो तुम, आ, हमको वो नंबर दे दो, enter the value of number whose multiplication table is to be printed, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा कि जिसकी Multiplication Table आप प्रिंट करवाना चाहते हैं वो नंबर यहाँ पर लिख दीजिए। तो enter the value of number whose multiplication table is to be printed. तो इस तरह से मैं यहाँ पर लिख दूंगा, और उसी के साथ साथ scan F percentage D M percent num यहाँ पर मैंने लिख दिया है। अब मैं क्या करूँगा कि ये लिखने के बाद मैं एक फॉर लूप चलाऊंगा। तो फॉर का मेरे पास स्निपेट आ गया, तो मैंने यहाँ पर इंट लिखा, टैब दबाया, आई ठीक है एज अ वेरिएबल नेम। अब मैं I is less than equal to ten कर दूंगा, फिर टैब दबाऊंगा, आई प्लस प्लस भी ठीक है, फिर टैब दबाऊंगा, नीचे आ जाऊंगा यहाँ कोड वाले सेक्शन में। यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, एक प्रिंट एफ स्टेटमेंट लगाऊंगा, और प्रिंट एफ के अंदर मैं लिखूंगा, जैसे मान लो कि मेरी 5 की टेबल अगर प्रिंट होनी है तो मुझे 5 लिखना है, ठीक है। तो मैं लिख दूंगा यहाँ परसेंटेज डी, फिर मैं लिखूंगा कैपिटल एक्स यानी कि मल्टीप्लाई बाय, फिर मैं लिख दूंगा परसेंटेज डी वापस से, यानी कि एक इंटीजर आएगा जैसे कि 1 2 3 4, वो हम अभी डिसाइड करेंगे क्या आएगा। फिर हम लिखेंगे इक्वल्स टू, फिर से एक इंटीजर आएगा परसेंटेज डी। अब ये इंटीजर, ये इंटीजर और ये इंटीजर क्या होंगे ये मुझे यहाँ पर लिखना है। तो मैं क्या करूँगा, परसेंटेज डी की जगह लिख दूंगा, मान लो मेरा 5 की टेबल प्रिंट होनी है तो नम हो जाएगा, वो जो भी नम की वैल्यू है वो आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद मल्टीप्लाई बाय 1, मल्टीप्लाई बाय 2, 3, 4। अब एक प्रॉब्लम है, अगर मैं यहाँ पर सिर्फ आई लिख दूंगा तब 5 मल्टीप्लाई बाय 0 से स्टार्ट होकर 9 तक जाएगा, क्योंकि ये लूप मेरा 0 से स्टार्ट होगा और 9 तक जाएगा, ठीक है। सो वहाँ पर आप लोगों को जो है आ, इसको सॉल्व करना पड़ेगा प्रॉब्लम को, लेकिन अभी मैं इस प्रॉब्लम को बाद में सॉल्व करूंगा। और मैं यहाँ पर लिख दूंगा क्या, मैं यहाँ पर लिख दूंगा मेरा आई मल्टीप्लाई बाय नम, यानी कि जो भी मेरा आई मल्टीप्लाई बाय नम की वैल्यू है। और उसी के साथ साथ मैं एक बैक स्लैश एन भी लगाऊंगा, वरना ये पूरे सारे के सारे एक ही लाइन में आ जाएंगे। मैं चाहता हूँ यहाँ पर एक लाइन ब्रेक हो, बैक स्लैश एन हमारा एक एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर होता है जो कि न्यू लाइन को प्रिंट कर देता है। तो जहाँ भी बैक स्लैश एन आता है वहाँ पर एक नई लाइन प्रिंट हो जाती है नीचे, और आप इस तरह से Multiplication Table को प्रिंट कर सकते हैं। बट हमें एक प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, ये 0 टू 9 तक जाएगा, हमें 1 टू 10 कराना है, तो वो मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। मैं इसको रन करूंगा अभी यहाँ पर, और यहाँ पर देखो मुझसे पूछा जा रहा है enter the value of number whose multiplication table is to be printed. मैं लिख दूंगा 4 की करा दो, तो फोर मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो से लेके फोर मल्टीप्लाई बाय नाइन तक आ गया। तो अगर मैं फोर मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो देखना चाहता हूँ, जो कि मैं आइडियल केस में नहीं देखना चाहूँगा, क्योंकि कौन देखना चाहता है यार एक Multiplication Table में मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो की क्या वैल्यू है उसको देखना। ऑब्वियसली हम नहीं चाहेंगे मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो की वैल्यू को देखना। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो फोर मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो मैंने लिखा हुआ है उसको अगर मैं फोर मल्टीप्लाई बाय वन से स्टार्ट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर आई प्लस वन कर दूंगा। तब जब देखो आई की वैल्यू तो ज़ीरो से लेकर टेन तक जानी है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर इस फॉर लूप को नहीं छेड़ना चाहता। मैं क्या करूँगा, आई प्लस वन कर दूंगा इसको, तो जहाँ पर ज़ीरो है वहाँ वन हो जाएगा, जहाँ पर नाइन है वहाँ टेन हो जाएगा। आप लोग इसको ड्राई रन करके देखो एक पेपर पे, अगर आप लोग को समझ में नहीं आ रहा है तो। I is equal to zero तब यहाँ पर वन होगा, I is equal to two one तो यहाँ पर टू होगा, I is equal to two तब यहाँ पर थ्री होगा। और अब ये मेरी उसी ऑर्डर में टेबल को प्रिंट कर देगा जिस ऑर्डर में मैं चाहता हूँ, वन से लेकर टेन तक। अगर मैं सिक्स की टेबल प्रिंट करना चाहूँ तो लगता है मैंने कंपाइल नहीं किया है, सेव नहीं किया, कुछ तो प्रॉब्लम है। ओके, तो मैंने आई प्लस वन मल्टीप्लाई बाई यहाँ पर मल्टीप्लाई भी फिर आई प्लस वन से ही करना पड़ेगा। तो देखो ये गलती कर दी मैंने यहाँ पर। तो हो क्या रहा है, जब मैं यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ कि फाइव मल्टीप्लाई बाय, देखो ये गलत टेबल हो गई, six multiply by two six आ गया लिख कर, क्योंकि मैंने अगर आई प्लस वन यहाँ पर यूज़ करना है तो मैं यहाँ पर आई प्लस वन ही यूज़ करूँगा, कि ज़ीरो को मुझे वन बनाना है और नौ को दस बनाना है, तो दोनों जगह मुझे चेंज करना पड़ेगा। तो अब मैं अगर इसको रन करूँगा और छः की टेबल को प्रिंट करूँगा तो बिल्कुल सही सही प्रिंट हो जाएगी वो टेबल, ठीक है। अगर इसको आपको और खूबसूरत बनाना है तो आप एक और प्रिंट एफ लगा सकते हो और लिखोगे दी Multiplication Table ऑफ, और उसके बाद आप लिखोगे परसेंटेज डी इज, और परसेंटेज डी की जगह आप क्या लिखना चाहोगे, नम लिखना चाहोगे, तो यहाँ पर लिख कर आ जाएगा the Multiplication Table of six is, या अगर मैं टेन की करना चाहता हूँ तो Multiplication Table of ten is, मैंने यहाँ पर मान लो टेन लिखा तो यहाँ पर लिख कर आएगा the Multiplication Table of ten is, और ये पूरा लिख कर आ जाएगा। सो आई होप कि ये प्रोग्राम आपको समझ में आ गया। अब इसी प्रोग्राम को सॉल्व करने का एक तरीका और है। अब इस फॉर लूप को मैं अगर आई प्लस वन के चक्कर में ना पढ़ना चाहूँ तो मैं आपको एक ऑल्टरनेट मेथड भी देता हूँ कि आप इसको तो आई ही रहने दो, ठीक है, जैसे था पहले, और आप क्या करो कि आई को वन से स्टार्ट कर दो और इसको या तो इलेवन कर दो या इसको लेस देन इक्वल टू कर दो। तो ये क्या होगा, वन से लेके टेन तक चलेगा लूप। तो लूप को आप या तो वन टू टेन चला लो या फिर आप यहाँ पर आई प्लस वन कर दो, बट दोनों ही आप लोगों को सी प्रोग्रामर्स द्वारा लिखते हुए मिलेंगे। आप लोग को सी प्रोग्रामर्स जो हैं या तो ये लिखता हुआ मिलेंगे, ये भी लिखता हुआ मिलेंगे। अगर आप कभी जाते हो किसी का कोड देखते हो तो हर तरह के प्रोग्रामर्स आपको मिलेंगे और दोनों ही तरीके सही हैं, इनमें से कोई भी बेहतर तरीका नहीं है। आपको दोनों ही तरीके समझ में आने चाहिए। तो देखो फोर की टेबल यहाँ पर मैंने प्रिंट कर दी है, आप किसी भी नंबर की टेबल प्रिंट कर सकते हो, अगर वो कोई बड़ा नंबर भी है तब भी आप उसको प्रिंट कर सकते हो। अगर आपको जैसे एटीन की टेबल प्रिंट करना है और याद करना है, तो आप इस तरह से प्रिंट करके याद कर सकते हो, क्योंकि मेरे हिसाब से ट्वेंटी तक टेबल आपको याद होनी चाहिए। काफ़ी काम आ जाती है ज़िंदगी में अगर आपको ट्वेंटी तक की टेबल याद है तो। वैसे दस तक तो यार याद होनी चाहिए, अगर आपको दस तक याद नहीं है तो, तो यार पक्का इस प्रोग्राम को बनाओ और याद करो टेबल, और मुझे कमेंट में बताओ आपको कहाँ तक टेबल याद है, ठीक है। तो सब लोग नीचे कमेंट करके मुझे ये बताएंगे कि आपको कहाँ तक याद है। देखो भाई मुझे ट्वेंटी तक याद है टेबल, ठीक है, इंक्लूडिंग ट्वेंटी। और अगर आपको याद है ट्वेंटी तक तो नीचे कमेंट करो, अगर आपको पाँच तक भी याद है तो ईमानदारी से पाँच लिखना, दस मत लिखना, ठीक है। चलो जी, तो ये हो गया प्रोग्राम जो कि आप लोगों को मिल जाएगा। I hope कि आपको मज़ा आया इस प्रोग्राम में, इस सीरीज़ में। मैं और आप लोगों के लिए वीडियोस लेकर आऊँगा। कभी भी आप लोगों ने चाय वाय बनाई है, कॉफ़ी बनाई है घर में, आप चिल करना चाहते हैं, या फिर आप अपने सी का रिवीजन करना चाहते हैं, या फिर आपको अगर ऐसा लगता है आप एक ऐसे इंसान हैं जिसको लगता है कि यार मुझसे प्रोग्राम नहीं बनते, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं ये बोलकर कि प्रोग्राम्स नहीं बनते यार, प्रोग्राम्स नहीं बनते, तो आप लोगों के लिए सीरीज़ है, आप लोग ये सारे वीडियोस देखना इस सीरीज़ के, और आपसे डेफिनेटली प्रोग्राम बनेंगे, ये मेरी गारंटी है। मैं यहाँ पर इसलिए लेवल को थोड़ा नीचे से स्टार्ट कर रहा हूँ और हम धीरे धीरे करके प्रोग्राम्स बनाएंगे। सो I hope कि आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा वीडियो। अगर आप लोगों ने जो है ये एक्सेस नहीं करी है मेरी सी की वीडियो, अगर आप लोगों को सी सीखनी है स्टार्टिंग से, तो मेरा एक वीडियो है learn C with notes in Hindi fifteen hours. इसमें मैंने नोट्स दे रखे हैं सी के। मान लो आप जो है, मान लो आपने नहीं देखी है वीडियो, वैसे तो देख लेना वीडियो बहुत धमाकेदार बनाई है, बट मान लो आपको नहीं देखना वीडियो, आपको आती है सी, तो नोट्स ज़रूर एक्सेस कर लेना। नोट्स फ्री में मैंने अवेलेबल करा रखे हैं वेबसाइट पर, तो आप अगर जाओगे और वीडियोस में जाओगे, फिर लर्न इन वन वीडियो में जाओगे, या फिर आप सर्च भी कर सकते हो, सी विद नोट्स करके सर्च करोगे अगर आप, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। देखो ये सी विद नोट्स मैंने बनाया हुआ है, और यहाँ पर आप लोग देखो इसको, ये C language tutorial for beginners in Hindi, यहाँ पर सारे नोट्स और प्रैक्टिस सेट डाउनलोड्स हैं। क्लिक करोगे आप सीधे आपका डाउनलोड हो जाएगा। अनजिप कर लेना, इसमें प्रोग्राम्स भी हैं, सब कुछ है, फाइल्स भी हैं, जो भी मैंने वीडियो में बताई हैं। बहुत काम की चीज़ है ये, हाथों से लिखे हैं मैंने, हैंड रिटन नोट्स हैं मेरे, तो ज़रूर एक्सेस कर लेना इसको अगर आपने नहीं करा है तो, ठीक है। और सी सीखना है तो आप यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर आप लोग इसको देख सकते हो इस वाले वीडियो को। मैं ये जो वीडियो है जो बन रहा है अभी उसको एक Playlist में डालूंगा, उसका लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, उसको एक्सेस करके बुकमार्क कर लेना। और अगर आप लोगों को जो है और कंटेंट देखना है मेरी तरफ से, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो काफ़ी कम लोग, बहुत ही छोटा सेट मुझे फॉलो करता है इंस्टाग्राम पे, वहाँ पे मैं काफ़ी कंटेंट डालता हूँ चिल वाला, अगर आपको देखना है वो तो आ जाना वहाँ पर भी यार। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.